Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं और दिखाने वाला भी हूं कि आप अपने Oppo A54 के फ़ोन में कीबोर्ड में अपना फ़ोन जो फ़ोटो कैसे लगाएंगे। अगर कीबोर्ड में कोई इमोजी लगाना चाहते हैं, कोई भी एनिमेशन लगाना चाहते हैं, वो भी लगा सकते हैं। सिंपली आपको अपने फ़ोन में जो प्ले स्टोर को ओपन करना है, यहाँ पे सर्च करना my photo keyboard app. Okay guys, यही आपको सर्च करना है और इस जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे ओपन करिए, I read it के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे थीम एंड फोटो का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे ऐड वगैरह अगर शो होता है तो इसको कट कर दीजिए। और सबसे ऊपर आप लोग देखिएगा please enable this keyboard and view change का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं, सबसे पहला स्टेप पर जो है क्लिक करना है और इसको यहाँ पे माई फोटो कीबोर्ड थीम के ऑप्शन को ऑन कर लेना है। इसके बाद बैक आ जाना है, सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करना है, फोटो कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको बैक आ जाना है। जैसे ही आप लोग बैक आएंगे तो यहाँ पे मैं प्रीव्यू दिखा देना चाहता हूँ। अब के लिए हमारा जो फ़ॉन्ट स्टाइल है यहाँ पे, सॉरी जो कीबोर्ड स्टाइल कुछ इस तरीके से दिख रहा है। चलिए मैं इसको एकदम बिल्कुल चेंज करके दिखाने वाला हूँ और इसमें आप चाहते हैं फ़ोटो लगाना, फ़ोटो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एनिमेशन लगाना चाहते हैं तो इसमें जो कि इस एप्लीकेशन के द्वारा प्रोवाइड कराए जाते हैं, इस एनिमेशन में से कोई भी एनिमेशन आप लोग लगा सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। चलिए इसको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, फिर आगे मैं आप लोगों को अपना फ़ोटो भी लगा के दिखा रहा हूँ। अप्लाई थीम पर क्लिक करता हूँ, सिंपली ये अप्लाई हो जाता है। अब यहाँ पे आप लोग हमारा प्रीव्यू कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कीबोर्ड का। अब इसके बाद चलिए फ़ोटो अप्लाई करते हैं। यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन है, सिंपली गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी गैलरी ओपन हो जाती है। और फाइनली गाइस आपको उस फोटो पर क्लिक करना है जो फोटो आप अपने कीबोर्ड में सेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे सारे फ़ोटो आ गए हैं, हम किसी एक फ़ोटो पर क्लिक कर देते हैं जिसको हम अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ से क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद आप लोगों को नीचे क्रॉप एंड अप्लाई का ऑप्शन है, सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और फाइनली गाइस ये जो है कीबोर्ड में आपके ये फ़ोटो अप्लाई हो जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा ताकि आप लोग कन्फर्म हो जाएँ तो डाउट भी आप लोगों के अंदर ना रहे। यहाँ से मैं जो प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ, अब यहाँ से मैं कुछ लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारे कीबोर्ड में फ़ोटो हमारा सेट हो चुका है। और गाइस कुछ जो है और ज़्यादा एक्स्ट्रा इसमें फीचर दिए हुए हैं, चलिए मैं आप लोगों को कुछ बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग भी गए यहाँ इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हमको मिल रहा है। यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल, लैंग्वेज सब कुछ यहाँ पे बदल सकते हैं। जैसे कि फ़ॉन्ट स्टाइल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल कोई भी चूज करिए, आपकी जो फ़ॉन्ट स्टाइल कीबोर्ड की चेंज हो जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जो है फ़ॉन्ट स्टाइल आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है, जिससे गाइस इसको अगर आप अप्लाई कर देते तो आपका जो है कीबोर्ड स्टाइल काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश दिखेगा, अट्रैक्टिव दिखेगा। और यहाँ पे जो है की सेटिंग पर क्लिक करके अपने जो है कीबोर्ड की सारी सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, कलर भी एडजस्ट कर सकते हैं, जो अल्फ़ाबेट इसमें दिया हुआ है इसका कलर जो भी रखना चाहते हैं वो कलर आप लोग चूज कर सकते हैं। देख सकते हैं ग्रीन हमने कर दिया तो ग्रीन दिख रहा है। यहाँ से वाइब्रेशन की साउंड की प्रीव्यू सब कुछ आप लोग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिए।